नमस्कार भाई, स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल, अपने यूट्यूब चैनल shri ram setu पर। आज हम आपके समक्ष जो एक टॉपिक लेकर आए हैं वो है geography, पॉलिटी, यानी कि geography भूगोल। ठीक है, अब बात करें अगर भूगोल की तो देखिए भूगोल एक ऐसा शब्द है जिसमें कि हम भूमि के अध्ययन करते हैं, शाब्दिक अर्थ तो यही है। लेकिन अगर हम बात करें इसके इतिहास की, क्योंकि इतिहास को जाने बगैर हम जो है इसके विषय में कुछ भी बता दें ऐसा संभव नहीं है और ना ही वो फिर आ, आ, एक सही जो है आपकी शुरुआत हो पाएगी। बात करते हैं कि जो शुरुआत हुई भूगोल की, किस तरह से हुई, किस किस तरह से, किस किस वैज्ञानिक ने क्या क्या थ्योरियाँ दी, क्या मॉडल्स प्रस्तुत किए विश्व के सामने और किस तरह से इसका विकास हुआ। धीरे धीरे आज जो हम चीज़ें देखते हैं कि हम कहीं अंतरिक्ष में कुछ चीज़ें भेज रहे हैं, अंतरिक्ष यान चल रहे हैं, कुछ चीज़ों को प्रक्षेपित किया जा रहा है, तो वैज्ञानिकों के द्वारा ये जो आज इतने सटीक गणनाएं की जा रही हैं, इसके पीछे का इतिहास आखिर है क्या, किस तरह से, क्योंकि पृथ्वी, जीवन तो पृथ्वी पर ही था, आज भी पृथ्वी पर है, लेकिन इसकी खोज आज, आज जो और भी जो आपके इस तरह के जो पिंड हैं उन पे की जा रही है। सब तरफ जो है आधुनिकता की दौड़ में वैज्ञानिक घूम रहे हैं, देख रहे हैं किस पर, किस ग्रह पर कोई कुछ मिल जाए जहाँ पर कि जीवन की खोज हो सके, जीवन की उत्पत्ति की का एक साधन मिल सके। चलिए उसी के विषय में आज हम दे, देखते हैं कि geography का जो एक पॉइंट, जैसे कि जो चेतन मन है इंसान का, वो जब जागृत हुआ, जागृत होने पर वो किस किस तरह से दे, उन्होंने देखा, किस किस तरह से चीज़ों को अपनाया। तो पहले हम देखते हैं कि नाइन किस तरह से जो है चीज़ों की खोज हुई। सबसे पहले किसने कोई पद्धति दी, किसने कोई मॉडल प्रस्तुत किया, फिर उसकी बाद की गहन चिंताएं चलने लगी और किस किस तरह से आज हम इस स्टेज पर। तो सबसे पहले अगर हम भूगोल के विषय में बात करें तो सबसे पहला जो एक, एक साल है 140 एडी, 140 ईस्वी में एक विद्वान हुए थे, खगोल शास्त्री हुए थे, खगोल शास्त्री कह सकते हैं उनको, और जो है वो गणितज्ञ थे, वो ग्रीक के थे, ग्रीक राज्य के, ग्रीक जो देश है ग्रीक के थे वो, और नाम क्या था उनका, क्लॉडियस टॉलमी। ठीक है, क्लॉडियस टॉलमी जो थे ग्रीक थे। वन, वन फिफ्टी, वन फोर्टी में इन्होंने एक जो है geocentric, geocentric model, geocentric model जो है विश्व के सामने प्रस्तुत किया कि जो पूरा ब्रह्मांड है हमारा, सूर्य है या कोई और भी जितने भी सारे ग्रह हैं, वो क्या करते हैं, सूर्य के हमारी पृथ्वी के चक्कर लगाते हैं, यानी इसको जियोसेंट्रिक मॉडल कहा गया। यानी कि 140 एडी में ग्रीक जो विद्वान थे क्लॉडियस टॉलमी, उनके द्वारा जियोसेंट्रिक थ्योरी थ्योरी या जियोसेंट्रिक मॉडल प्रस्तुत किया गया, ठीक है। तो भूगोल की सबसे पहली जो अवधारणा है वो यहीं से आई 140 एडी से। इसके बाद धीरे धीरे चीज़ों को और पूरा विश्व ही यह मानता रहा कि हमारी जो पृथ्वी है वो केंद्र में है। दरअसल जो यूरोप के चर्चेस थे, चर्च थे या धार्मिक स्थल थे, उनके द्वारा भी इसी मान्यता को बल दिया गया था, क्योंकि इसके बाद जो पहली थ्योरी आई वो लगभग चौदह सौ पंद्रह चौदह सौ साल के बाद आई। चौदह सौ साढ़े चौदह सौ साल के बाद पहली थ्योरी, पहली जो एक जो है एक परिकल्पना प्रस्तुत की गई निकोलस कॉपरनिकस के द्वारा 1543 में। उससे पहले उससे पहले 140 से 1543 तक पूरा विश्व इसी थ्योरी को मानता रहा कि जो सूर्य है या और ग्रह हैं वो पृथ्वी के चक्कर लगाते हैं, लेकिन पृथ्वी के चक्कर नहीं लगाते, ये तो आज सिद्ध हो चुका है। लेकिन ये सबसे पहले जो इसी भ्रांति में लोग जीते रहे, जो चर्च थे या धार्मिक स्थल थे, उनकी भी मान्यताएं इसी को थी कि जो पृथ्वी है हमारी वो केंद्र में है, ठीक है। इसके बाद चलिए, इसके बाद देखते हैं हम, इसके बाद दोस्तों देखते हैं जो पंद्रह सौ तैतालीस पंद्रह सौ तैतालीस एडी में निकोलस निकोलस कॉपरनिकस निकोलस कॉपरनिकस जो थे, इनके द्वारा 1543 ईस्वी में एक सिद्धि दी गई, एक एक और थ्योरी दी गई, विश्व के सामने प्रस्तुत की गई, ठीक है। ये कहाँ के थे? ये पोलैंड के थे। पोलैंड के एक जो गणितज्ञ और खगोल शास्त्री निकोलस कॉपरनिकस ने 1543 में एक थ्योरी दी। इस थ्योरी में इन्होंने जो सबसे पहले जो थ्योरी दी उसको क्या कहते हैं? जियोसेंट्रिक। इन्होंने क्या दी? हेलियोसेंट्रिक। हेलियोसेंट्रिक यानी कि सूर्य जो है वो केंद्र में होगा। हेलियो का मतलब है सूर्य, और सूर्य को इन्होंने केंद्र का केंद्र में माना, जो कि सही भी है। ये सही थ्योरी सबसे पहले 1543 में निकोलस कॉपरनिकस के द्वारा दी गई कि जो सूर्य है वो पृथ्वी, वो जो है केंद्र में है और सारे जो ग्रह हैं वो जो सोलर यानी कि सूर्य के चक्कर लगा रहे हैं। 1543, 140 से लेकर 140 एडी से लेकर आप सोचेंगे कि लगभग 1400 साल तक ये ही मान्यता चलती रही। लेकिन भारत में हमको गर्व होना चाहिए कि एक विद्वान हुए आर्यभट्ट। आर्यभट्ट आर्यभट्ट जी ने सोलहवीं सदी में, छठवीं सदी में सॉरी, सोलह छवीं सदी में यानी कि साढ़े पाँच सौ एडी के आसपास यह जो है परिकल्पना दी। उन्होंने पहले ही कह दिया था कि जो सूर्य है वो केंद्र में है। सूर्य को केंद्र में किसने माना था? सूर्य को केंद्र में किसने माना था? हमारे विश्व जो भारत के निकोलस जो आर्यभट्ट थे वो छठवीं सदी में उन्होंने माना कि सूर्य जो है पृथ्वी के जो है सूर्य जो है वो केंद्र में है और पृथ्वी या अन्य ग्रह जो है उसके चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन इसकी जो एक वास्तविक जो एक परिकल्पना दी गई पंद्रह सौ तैंतालीस में, पंद्रह सौ तैंतालीस में, पंद्रह सौ तैंतालीस में इनके द्वारा कहा गया कि जो है निकोलस कॉपरनिकस के द्वारा जो पोलैंड के थे कि जो पृथ्वी है या और ग्रह है वो सूरज के चक्कर लगाते हैं, यानी कि केंद्र में कौन है? सूर्य है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से विकास की जो धारा है वो और खोजें जो है वो तेज हो गई। वायुमंडल, वायु जो हमारा ब्रह्मांड है उसको लेकर बहुत सी और भी परिकल्पनाएं आती रहीं। ब्रह्मांड को अगर हम माने दोस्तों, थोड़ा सा देख लेते हैं कि पहले एक ब्रह्मांड को हम मानते हैं आकाश गंगाओं का पूरा एक आकाश गंगाएं हैं, बहुत सारी आकाश गंगाएं हैं। कितनी आकाश गंगाएं हैं इसको लेकर भी कई बार बहुत से जो है बातें होती है कि गैलेक्सीज कितनी हैं, कितनी आकाश गंगाएं हैं हमारे सोलर सिस्टम में। तो लेकर दरअसल ये अगर इनको देखें तो टेन की पावर इलेवन जो है लगभग नंबर ये है, यानी टेन को अगर हम दस ग्यारह बार अगर मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करें तो इतनी जो है वो क्या है, आकाश गंगाएं हैं, यानी कि हमारी जो है क्या है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, ठीक है, गैलेक्सीज है इतनी आकाश गंगाएं हैं। आकाश गंगाओं में ऐसे इतनी सारी आकाश गंगाओं में से एक हमारा सौरमंडल है, एक हमारा सौरमंडल है इतनी आकाश गंगाओं में से। इस सौर मंडल में हमारी पृथ्वी जो है एक ग्रह है। पृथ्वी के अंदर देश है, राज्य है, स्टेट है, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, और उस तरह से हमारा जो अस्तित्व है ये है, ठीक है। लेकिन देखिए, कोई बुद्धिजीवी व्यक्ति, आप भूगोल के विधाता हैं, आप सुनेंगे चारों तरफ कोई कोई आपको एक तरह से मोटिवेशन मोटिवेशन कोड में ये कहता भी है कि हम तो कुछ नहीं है, तुच्छ से आदमी हैं, हमारा अस्तित्व है ही क्या, क्योंकि हम एक छोटे एक छोटे से द्वीप एक गांव में रहते हैं, वो एक सिटी में है, वो एक राज्य में है, राज्य एक देश में है, देश एक पृथ्वी का पूरा एक भाग है, उसमें से एक है, और वो पृथ्वी भी एक पूरे एक जो वायुमंडल है उसका एक हिस्सा है, और वायुमंडल भी एक हिस्सा है किसका, अन्य आकाशगंगाओं का, और आकाशगंगाओं आकाशगंगाएं जो है वो किसका भाग है, गैलेक्सीज है, जो बहुत सारी गैलेक्सीज है उनका एक भाग है। लेकिन अगर इसको देखें तो आपके दिमाग में तो यही चल रहा है, लेकिन इसकी वास्तविकता कहाँ है? जब आप रोड पे जाएंगे, रोड पे जाएंगे तो आपने अगर बाइक को लेके जा रहे हैं अपनी, और जरा सा आपका बाइक किसी से सट गया, आपके दिमाग में यही चलता जा रहा है कि मेरा अस्तित्व कितना सा है, इतनी आकाश गंगाएं हैं, इतना ब्रह्मांड है, इतने सूर्य हैं, इतनी पृथ्वी है और मेरा अस्तित्व क्या है। और बराबर वाला आपको दस गाली सुना देता है, आपके दिमाग में यही चल रहा है कि जो इतनी सारी आकाश गंगाएं हैं उसको पता ही नहीं है। तो असली जद्दोजहद तो वहां पर करनी है आपको, आपको क्या पता कि कितनी आकाश गंगाएं हैं, क्या है क्या नहीं है। तो ऐसे भी आप थोड़ा सा देखते हैं हम लोग। तो पृथ्वी की बात हुई, पृथ्वी पर हम हैं और हम कहाँ पर है, पृथ्वी कहाँ पर है, सौरमंडल में, सौरमंडल कहाँ पर है, आकाशगंगा का एक भाग है, और ये पूरी गैलेक्सीज जो है वो कितनी है, दस की घात ग्यारह। ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। चलिए अब बात करते हैं कि जब हमारी पृथ्वी की 140 ईस्वी में किसने, टॉलमी ने, 140 ईस्वी में टॉलमी ने ये परिकल्पना दी कि जो है जियोसेंट्रिक है। एक सौ पंद्रह सौ तैंतालीस में जियोसेंट्रिक को हमने हेलियोसेंट्रिक पद्धति के रूप में माना और उसको जो है किसने दिया था, निकोलस कॉपरनिकस ने। इसके बाद 1609 में सबसे पहला जो मुख्य जो एक हमारे सोलह सौ नौ, सोलह सौ नौ, सोलह सौ दस, सोलह सौ नौ, सोलह सौ दस में एक जो आप गैलीलियो जो थे, गैलीलियो गैलीलियो वैज्ञानिक थे, इनके देखिए 1609 में एक जो आ, क्या थी, एक आ, जो देखते हैं दूरबीन का विकास हुआ हॉलैंड में। उन्नीस सोलह सौ नौ में एक दूरबीन की की आविष्कार हुआ हॉलैंड में, लेकिन गैलीलियो के लिए उसकी पहुंच जो है बहुत दूर थी। लेकिन उसने 1910 में उन्नीस उसको देखा, उसकी परिकल्पना, उसको देखने के बाद उन्होंने क्या किया कि उसको एक तरह से बहुत अच्छी तरह से उससे भी उन्नत, उससे भी उन्नत एक जो है वो बना ली, ठीक है, एक जो है उससे भी उन्नत एक दूरबीन बनाने के बाद उन्होंने पृथ्वी पर उसका जो है अध्ययन किया, पृथ्वी के जो पृथ्वी से देखे वा, जाने वाले जो ग्रह थे उनकी खोज की, उनकी खोज का जो विषय है, उनकी खोज की जो जो खोज है उनका जो श्रेय है वो जाता है गैलीलियो को। गैलीलियो ने कितने जो कितने ग्रहों की खोज की थी, देखिए बुध की खोज किसने की थी, गैलीलियो ने। बृहस्पति की खोज किसने की थी, गैलीलियो ने। और सैटर्न शनि की जो खोज की थी वो भी, मार्स यानी कि जो हमारा मंगल है वो उसकी भी की थी, और जो वेनस है शुक्र है वो भी हमने हमारी खोज जो किसने की थी वो की थी, किसने की थी, वो की थी गैलीलियो ने, ठीक है। तो गैलीलियो के द्वारा ही ये ये किया गया, ठीक है, 1910 में, 1909-10 में खोज की गई गैलीलियो के द्वारा। और ये जो खोज की गई थी दोस्तों, तो आप जानेंगे क्योंकि गैलीलियो जो थे जर्मनी थे, एक जर्मन के वैज्ञानिक थे, और हॉलैंड में उसकी क्या हुई थी, हॉलैंड में, हॉलैंड हॉलैंड जो था उसमें जो हमारी क्या थी, जो दूरबीन थी उसकी खोज हुई थी, दूरबीन की खोज हुई थी हॉलैंड में, और गैलीलियो थे जर्मन के। इन्होंने अच्छी तरह से इसका इसको देखा, इसकी एक और इससे भी उन्नत एक गैलीलियो ने एक जो है क्या बनाई, इससे भी उन्नत बना ली दूरबीन। और इससे उन्नत दूरबीन बनाने के बाद देखिए क्या हुआ, इससे जब उन्नत दूरबीन बनाई इन्होंने, इन्होंने सबसे पहले देखे अपने पृथ्वी यहाँ पर है, पृथ्वी पर थे ये, पृथ्वी से देख रहे थे। तो पृथ्वी से जब इधर देखा इन्होंने, इन्होंने जब इधर देखा तो इनको क्या दिखा? मंगल, यानी कि मार्स। इधर इनको देखा शुक्र, इधर से और जब इन्होंने देखा तो बृहस्पति, बृहस्पति ग्रह देखा, और शुक्र से इधर इनको बुध दिखा। तो इनको इधर बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति, ठीक है। और इस तरह से एक और इनको शनि भी, शनि क्योंकि बहुत बड़ा विशाल था और शनि की पर, शनि में क्यों, क्योंकि वलय भी हैं, शनि की जो वलय हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, तो इस वजह से इनको पृथ्वी से ये सारे जो पांच जो ग्रह हैं उनकी खोज का जो श्रेय है वो गैलीलियो को ही जाता है, ठीक है। गैलीलियो को खोज का श्रेय जाता है, इन्होंने इन पांच ग्रहों की खोज की थी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो पांच ग्रहों की खोज किसने की थी? गैलीलियो ने 1609 में। चलिए अब आगे चलते हैं दोस्तों। आगे की अगर हम थोड़ा सा और जो हमारा चरण है दूसरा उसमें देखते हैं हम, तो उसमें देखें अगर, सॉरी हम, मैंने थोड़ा सा आपको देखिए यहाँ पे देख लेते हैं एक बार, ये, ये गलती से भाई ये ये है, ये इटली के थे, इटली, इटली के थे गैलीलियो, जर्मनी के नहीं थे, ये ध्यान रखेंगे थोड़ा सा। चलिए अब बात करते हैं, एक जर्मनी जो थे, जर्मन जर्मन एक वैज्ञानिक थे, जर्मन वैज्ञानिक सत्रह सौ इक्यासी में, सत्रह सौ इक्यासी में इनकी, इन्होंने किसकी खोज की थी? विलियम हर्सेल, विलियम हर्सेल इनका नाम था, विलियम हर्सेल। विलियम हर्सेल जो है जर्मनी के वैज्ञानिक से सत्रह सौ इक्यासी में इन्होंने अरुण ग्रह की खोज की, अरुण ग्रह की खोज की विलियम हर्सेल ने। विलियम हर्सेल ने सबसे पहले जो ग्रह की खोज की सत्रह सौ इक्यासी में, वो कौन सी? अरुण, यूरेनस, यूरेनस जो ग्रह था हमारा, उसकी खोज किसने की? विलियम हर्सेल ने, ठीक है। तो हम धीरे धीरे अपने विकास को आगे लेके जा रहे हैं। ग्रीक एस्ट्रोनॉमर जो थे कौन थे? टॉलमी जो थे, उन्होंने 140 में अवधारणा दी जियोसेंट्रिक की। 1543 में किसने दी? निकोलस कॉपरनिकस ने, जो कि पोलैंड के थे। उन्हों उनके बाद उन्होंने दिया हेलियोसेंट्रिक। उसके बाद इटली के जो गैलीलियो थे उन्होंने जो है पांच ग्रहों की खोज की। उसके बाद जर्मनी के विलियम हर्सेल, विलियम हर्सेल ने क्या किया सत्रह सौ इक्यासी में अरुण ग्रह की खोज की, ठीक है। और जॉन जॉन गैले जो थे, इसके बाद जो वरुण ग्रह की खोज की, वरुण ग्रह की खोज का जो है जॉन गैले, जॉन गैले को जो है जो है वरुण ग्रह की खोज का दिया जाता है श्रेय, ठीक है। तो इस तरह से ग्रह की खोज हो चुकी, क्योंकि ये सात ग्रह हो गए और जो आठवां था वो हमारा पृथ्वी है, पृथ्वी पर रह ही रहे थे। तो इस तरह से पूरे जो है जॉन गैले ने, ठीक है। अब बात करते हैं देखो कि भूगोल के जनक और भूगोल की स्थितियों के बारे में। देखिए भूगोल का जो जनक है, भूगोल का जनक कहते हैं हिकेटस को। जो भूगोल का जनक।
अगर आपसे पूछे भूगोल का जनक, भूगोल का जनक कहते हैं हिकेटियस, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसमें कुछ मैं क्वेश्चंस जोड़ूंगा। देखिए भूगोल का अगर पूछे, भूगोल का जनक पूछे तो क्या करेंगे आप, आप करेंगे हिकेटियस, ठीक है, हिकेटियस का लिखेंगे आप। और आपसे पूछे कि सर्वप्रथम geography का शब्द का प्रयोग किसने किया, geography जो शब्द किया था वो किसने किया था, इरेटोस्थनीज ने, ठीक है, इरेटोस्थनीज ने, इरेटोस्थनीज ने क्या किया था, पहले सबसे पहले geography का बुक इन्होंने लिखी थी, तो सबसे पहले इनको श्रेय जाता है। देखिए भूगोल का अगर जनक पूछता है तो हिकेटियस है। Geography का बुक की जो स्थापना जो लिखी थी वो लिखी थी इरेटोस्थनीज ने, तो ये ध्यान रखेंगे। जनक कौन है, हिकेटियस है, लिखी किसने थी, इरेटोस्थनीज ने, ठीक है। और बात करेंगे अगर आधुनिक भूगोल का जनक, आधुनिक भूगोल का जनक, इन चीजों को थोड़ा ध्यान रखेंगे क्योंकि कई बार एग्जामिनर चेंज कर करके पूछता है। आधुनिक जो भूगोल है का जनक उसको हम्बोल्ट कहते हैं, ठीक है, हम्बोल्ट, हम्बोल्ट के द्वारा जो है ये लिखी गई थी, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर बिल्कुल Alexander von Humboldt, Alexander von Humboldt, Alexander Alexander von Humboldt के द्वारा भूगोल, आधुनिक जो भूगोल है उसको क्या, किसके नाम से जानते हैं, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। भूगोल का जनक पूछे तो हिकेटियस, और geography का शब्द की जो उत्पत्ति की थी वो इरेटोस्थनीज ने, ठीक है। इस तरह से हम देखेंगे जी। अगर बात करें कि अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने कॉस्मोस, एक कॉस्मोस बुक थी जिसका जो किसने लिखी थी, कॉस्मोस बुक किसने लिखी थी, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने। अलेक्जेंडर वॉन वॉन हम्बोल्ट ने ही कॉस्मोस बुक लिखी थी, ठीक है। तो भूगोल का जनक हिकेटियस, आधुनिक भूगोल का जनक अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, और geography का बुक जो लिखी थी इरेटोस्थनीज ने, कॉस्मोस किसने लिखी थी, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने, ठीक है। चलिए धीरे धीरे से विकास आगे बढ़ रहा है भाई। अब बात करते हैं कि हम जो हमारी सबसे बड़ी आकाशगंगा है, क्योंकि आकाशगंगा का हम भाग है, तो आकाश गंगा जो है सबसे बड़ी आकाशगंगा, सबसे बड़ी आकाशगंगा की बात करें, बिल्कुल सबसे आकाश सबसे बड़ी, सबसे बड़ी, देखिए सबसे बड़ी, अगर हमारे जो पूरा ये ब्रह्मांड है उसकी जो सबसे बड़ी आकाशगंगा थी वो थी पहले, वो कौन सी थी, वन सी इलेवन जीरो वन, ठीक है, ये थी one C eleven zero one, इसको कहते हैं। लेकिन आज कौन सी है, कैन, आज कौन सी है, एलिसियोनिस, एलिसियोनिस जो है आज की जो सबसे बड़ी हमारी आकाशगंगा है वो कौन सी है? एलिसियोनिस। पहले कौन सी थी, इसको थोड़ा चेंज कर लेंगे भाई। हमारी जो पहली आकाशगंगा थी वो कौन थी सबसे बड़ी? वन सी ग्यारह जीरो एक। आज कौन सी है? एलोसिनियस, एलोसियोनिस, एलोसियोनिस, एलोसियोनिस जो है आज है, आज सबसे बड़ी, ठीक है, इसको थोड़ा ध्यान रखेंगे। एलोसियन, एलोसियोनिस जो है सबसे बड़ी आकाशगंगा है हमारी, ठीक है, बिल्कुल। सबसे पास अगर बात करें हम सबसे पास की आकाशगंगा की, सबसे पास की आकाशगंगा की आप देखते हैं कि हमारी जो है सबसे पास की में आकाशगंगा, आकाशगंगा सबसे पास की जो आकाशगंगा थी वो पहले एंड्रोमेडा थी, एंड्रोमेडा, एंड्रोमेडा थी सबसे पहले। सबसे पास की जो आज तक हम देखते थे, कई बुकों में आज भी आपको दिखेगा कि एंड्रोमेडा थी, लेकिन अब हो गई है Canis Major dwarf, Canis Major, Canis Major dwarf जो है आज सबसे बड़ी आकाशगंगा है। हमारी आकाशगंगा सबसे पास की, सॉरी हमारे सबसे पास की जो आकाशगंगा है वो एंड्रोमेडा थी, लेकिन आज कौन है? कैनिस मेजर डॉर्फ है, ठीक है, Canis Major dwarf, Canis Major dwarf आज सबसे बड़ी आकाशगंगा है, ठीक है, बिल्कुल। अगर हम बात करें हमारी सूर्य, देखिए सौर जो हमारी हमारी आकाशगंगा का, हमारी आकाशगंगा का सबसे चमकीला तारे की अगर बात करें या हम का हमारी आकाशगंगा का जो सबसे चमकीला तारा है वो कौन है? बिल्कुल सीरियस जो है, सीरियस या डॉग स्टार जो बोलते हैं, सीरियस, सीरियस या डॉग स्टार, डॉग स्टार भी इसको बोलते हैं। ये हमारी आकाशगंगा का, आकाशगंगा का सबसे चमकीला तारा है। सबसे जो चमकीला तारा है हमारी आकाशगंगा का वो कौन है? वो कौन है भाई? डॉग स्टार या सीरियस। सीरियस बोलते हैं, डॉग स्टार बोलते हैं, ये कौन है? ठीक है, बिल्कुल। अगर हम बात करें, ये तो हमारे आकाशगंगा का सबसे चमकीला है। आकाशगंगा का सबसे चमकीला भाग, सबसे चमकीला भाग, क्योंकि ये देखिए सबसे चमकीला भाग कौन होगा? जिसमें सारे सबसे ज्यादा चमकीले तारे होंगे, और वो कौन सा है? ओरियन नेबुला। ओरियन नेबुला जो है, देखिए यहाँ पे ओरियन नेबुला जो है वो हमारी आकाशगंगा का सबसे चमकीला भाग है। सबसे चमकीला जो तारा है वो डॉग स्टार है, सीरियस है। सबसे जो आकाशगंगा का सबसे चमकीला भाग है वो कौन सा है? ओरियन नेबुला है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं, देखिए पृथ्वी के पास सबसे जो बड़ा तारा है वो सूर्य है। पृथ्वी के पास सबसे बड़ा तारा, सबसे पास का तारा कौन सा है? सूर्य है। अगर सूर्य के बाद, पृथ्वी के बाद देखें, अगर सूर्य ना, सूर्य को अगर छोड़ दें तो फिर उसके बाद सबसे जो जो चमकीला तारा है वो कौन सा होता है? बिल्कुल प्रॉक्सिमा सेंचुरी, सूरज के बाद सबसे पास का तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी, ठीक है, ये किसका है, कौन सा है? सूर्य के पास, सूर्य के पास का तारा। सूर्य के पास अगर तारे को देखें हम किसी को, तो वो सबसे जो पहला तारा है, वो सबसे जो नज़दीकी तारा है सूर्य के बाद पृथ्वी से देखे जाने वाला, सबसे जिसपे सूर्य सूर्य की जो प्रकाश आता है पृथ्वी पर, उसके उसके बाद सबसे पहला जो प्रकाश आता है कौन से जो तारा है उसका आता है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी का, सबसे नज़दीकी तारा है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं एक चीज और आती है कि नाविक जो होते हैं हमारे, जो हमारे नाविक होते हैं, जो हमारे सेलर्स होते हैं, वो पूरे समुद्र में घूमते हैं, चाहे वो मच्छी पकड़ने जाते हों या किसी और उद्देश्य से जाते हों, तो वो क्या करते हैं, वो नाविक जो है वो अपनी जो घड़ी है, जो अपना कंपास है, उससे देखते हैं वो कौन सा होता है, वो कौन सा होता है, वो उसको नॉर्थ स्टार बोलते हैं। देखिए नाविक, नाविकों के लिए जो एक है नॉर्थ स्टार, ठीक है, नॉर्थ स्टार, जिससे नाविक अपना नाविक अपना रास्ता पता करते हैं करते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं कि जो हमारा, देखिए हमने सारी चीजें अब देख ली हैं, एक बार फिर से रिवाइंड कर लेते हैं। देखो 140 एडी में टॉलमी ने ये परिकल्पना दी कि जो पृथ्वी है वो केंद्र में है, ठीक है। 1543 में ये परिकल्पना को खारिज कर दिया गया है निकोलस कॉलम निकोलस कॉपरनिकस के द्वारा, और उस उसके बाद उनको बताया गया कि जो हीलियोसेंट्रिक थ्योरी उन्होंने दी, यानी कि पृथ्वी नहीं है सूर्य है, ठीक है। इटली के जो वैज्ञानिक थे गैलीलियो, उन्होंने 1909-1910 में एक दूरबीन का निर्माण किया। उस दूरबीन से उन्होंने पांच जो मरकरी, हमारा मरकरी, जुपिटर, सैटर्न, मार्स और वेनिस, इन इन जो जो हमारे ग्रह थे इनकी खोज की। जर्मनी के एक वैज्ञानिक हुए जो विलियम हर्सेल, सत्रह सौ इक्यासी में इन्होंने क्या किया, इन्होंने अरुण ग्रह की खोज की और वरुण ग्रह की खोज की जॉन मैले ने। इसके बाद जो हम बात की कि जो जो हम हिकेटियस जो है उसको हम क्या कहते हैं, भूगोल का जनक कहते हैं। तो अगर आधुनिक भारत के जनक की बात करें तो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, जिन्होंने कॉस्मोस जो बुक लिखी थी, ठीक है। इस तरह से हमने धीरे धीरे सारी बातें की। अब जो है हम आ जाते हैं प्योर अपना सौरमंडल पे। तो सौरमंडल पे जब हम आएंगे दोस्तों तो आप देखेंगे कि जो हमारा सौरमंडल है, सौरमंडल में जो हमारा सब हमारा क्योंकि आज की जो स्थिति है वो यही है, सच जो है वो ये है, प्रमाणिक जो पद्धति है, प्रमाणिक जो एक मॉडल है वो ये है कि सूर्य केंद्र में है और बाकी के सारे ग्रह उसकी चक्र परिक्रमा करते हैं। तो हम बात करते हैं यहाँ पे अगर सूर्य की बात कर लें, ठीक है, ये सूर्य है। इसके बाद देखते हैं हमारे, इसके बाद हैं आठ ग्रह। आठ ग्रह कौन से हैं? पहला एक ग्रह है, इसको हम कहते हैं बुध, ठीक है, ये बुध हो गया। बुध के बाद देखते हैं, बुध के बाद है शुक्र, ये शुक्र ग्रह हो गया। शुक्र के बाद हम बात करते हैं, यह है पृथ्वी, को नीला ग्रह भी बोलते हैं, इसलिए हमने इसको ब्लू ले लिया है। इसके बाद है मंगल, ठीक है। मंगल के बाद कुछ तरह से इस तरह से कुछ जो आ, हम देखते हैं इस तरह से इस तरह से एक ये बेल्ट है, ये एस्टेरॉइड की बेल्ट है दरअसल, ठीक है, क्षुद्र ग्रहों की। चलिए इसके बाद ये जो यहाँ पर है तो कहते हैं जुपिटर, यानी कि बृहस्पति, ठीक है, ये पूरा एक बृहस्पति है, ठीक है। बृहस्पति के बाद अगर हम देखें तो ये पूरा एक शनि है, ठीक है। शनि के बाद देखें अगर हम, शनि के बाद अगर देखें दोस्तों, शनि के बाद ये अरुण है, अरुण के बाद ये जो यहाँ पर है ये वरुण है, ठीक है, अरुण के बाद वरुण।
ठीक है, अरुण वरुण। अब आपको शायद ये देख रहे होंगे, देखिए आठ ग्रह हैं, आठ ग्रह हैं, सूर्य है, उसके बाद बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, और ये बृहस्पति ग्रह है, शनि ग्रह है, अरुण है और वरुण है। अब इनकी स्थितियां यहाँ पर लिख लेते हैं दोस्तों। आप ये बनाना सीख लीजिए और ये बिल्कुल बहुत ही आसान भी है और इसको आप अगर बनाते रहेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। ठीक है, चलिए बात करते हैं यहाँ पर सूर्य की। ये सूर्य ग्रह है, सन, इसको सन कहते हैं। ठीक है, बात करें यहाँ पर बुध यानी कि मरकरी, मरकरी। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पर ये क्या है, शुक्र, ठीक है, वेनस। अब बात करते हैं हम यहाँ पर, ये है पृथ्वी यानी कि अर्थ, अर्थ को ध्यान में रखें। अर्थ के बाद जो स्थिति आती है दोस्तों वो आती है यहाँ पर मंगल, मंगल, मार्स, मार्स की आती है। मार्स के बाद अगर हम देखें, मार्स के बाद अगर देखेंगे हम, ये आता है बृहस्पति, बृहस्पति यानी कि जुपिटर। जुपिटर के बाद हम देखते हैं यहाँ पे सैटर्न है यानी कि शनि। ठीक है, शनि के बाद की स्थिति अगर हम देखते हैं तो दोस्तों शनि के बाद की स्थिति जो होगी ये होगी यूरेनस यानी कि अरुण, अरुण। ठीक है, अरुण के बाद अगर हम देखें, अरुण के बाद जो हमारा ग्रह है वो है वरुण यानी कि नेपच्यून। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आप, सूर्य, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, अरुण, ये सैटर्न, अरुण और वरुण। इस तरह से आप देखेंगे कि ये हमारे कौन हैं, हमारे ग्रह हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए भाई अब हम देखते हैं ये चीज़ें जो है, अब इनको थोड़ा समझने की कोशिश करें। पहले तो हम देख लें कि बहुत सा जो इसमें जो कॉम्प्लेक्सिटी आती है बच्चों को, वो आती है कि हम किस तरह से इसको जो है याद करें। एक छोटा सा मैं हिंदी मीडियम के बच्चे हैं जो, उनको थोड़ा सा एक उनके लिए हिंट है कि ये बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए याद करना। ये याद कैसे होगा? देखिए शुक्र सूरज तो यहाँ पर ध्यान रखिए, सबसे छोटा ग्रह जो है हमारा बुध है, और वही उसी से हमारे ग्रहों की जो है स्टार्टिंग होती है। तो ग्रह जो है हमारा बुध से स्टार्ट होता है, यानी बुध को हम मरकरी कहते हैं। बुध को याद रखें हिंदी में। बुध के बाद एक दिन छोड़ दीजिए तो वो कौन आएगा फिर? शुक्र आएगा, यानी कि वेनिस आ जाएगा। वेनिस के बाद आप तीसरा आप याद रखेंगे पृथ्वी है हमारा। पृथ्वी के बाद मंगल, और मंगल से फिर से याद रख लीजिए आप, मंगल के बाद एक दिन छोड़ दीजिए तो बृहस्पति आएगा, बृहस्पति के बाद एक दिन छोड़ दीजिए तो शनि आएगा। तो इस तरह से ग्रह को हम व्यवस्थित कर सकते हैं, ग्रहों की जो स्थिति है उसको थोड़ा सा समझ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से देखेंगे। और लास्ट में हम यूएन अरुण, अरुण देखिए यूनाइटेड नेशन है, उस तरह से यूरेनस यानी कि यूरेनस जो है वो पहले आएगा, नेपच्यून जो है वो बाद में आएगा, यानी कि यूरेनस अरुण और नेपच्यून यानी कि वरुण लास्ट में। ठीक है, तो इस तरह से भी आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बात करते हैं, अब जो हमारी देखो हमारी ये क्लास हुई है दोस्तों, एक थोड़ा सा ओवरव्यू था। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी वो हम इनको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। सूरज क्या है, बृहस्पति क्या है, बुध क्या है, मंगल क्या है, ये एस्ट्रॉइड्स बेल्ट जो है, ये क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह यानी एस्ट्रॉइड्स, एस्ट्रॉइड्स जो है ये इस तरह से क्या है, इनकी स्थिति कैसी होती है। तो आने वाली क्लासेस में इससे रिलेटेड और सारे ग्रहों को हम लेंगे एक के बाद एक और उनको आपको बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। क्लास अच्छी लगे तो आप प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, क्ला, क्लास को हमारी लाइक कीजिए। आप सबका क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।